हेलो दोस्तों, चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ हाइड्रोलिक वाला सीट कवर। तो इसका सॉफ्ट क्लोज मैकेनिज्म वर्क नहीं कर रहा है, तो इसके हाइड्रोलिक्स को हम चेंज करेंगे। तो सबसे पहले आपको इस होल में स्क्रू ड्राइवर लगाकर आगे की तरफ पुश करना है और इसको बाहर की तरफ खींचना है। किसी की हेल्प ले लीजिए, क्योंकि अकेले पॉसिबल नहीं होता है कि दोनों काम आप कर लें। तो दोस्तों ये है हमारे हाइड्रोलिक्स। इसके अंदर देखिए कट्स दे रखे हैं और ऐसे ही सेम शेप जो है सीट कवर के अंदर भी है। तो आपको इसको लगाते वक्त ध्यान रखना है कि ये कट्स इजीली सीट कवर में बैठ जाएं। उसके बाद इसमें जो ध्यान रखने वाली बात होती है दोस्तों, लेफ़्ट एंड राइट साइड। जो राइट साइड वाला हाइड्रोलिक रहता है उस पर आर लिखा होता है, मतलब ये राइट साइड का है, और लेफ़्ट साइड मतलब एल, ये लेफ़्ट साइड लगेगा। तो दोनों का आपको ध्यान रखना है, लेफ़्ट वाला राइट साइड नहीं लगेगा और राइट वाला लेफ़्ट साइड नहीं लगेगा। तो इतना आपको समझ आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब इसको वापस से रीअरेंज हम करेंगे। सबसे पहले लेफ़्ट वाला हाइड्रोलिक हम लगा रहे हैं। तो कवर के अंदर हम सबसे पहले हाइड्रोलिक्स को लगाकर पूरा फिक्स करेंगे। तो दोनों हाइड्रोलिक्स को हमें लगाना है। इसे लगाते वक्त आपको होल्स का भी ध्यान रखना है। जिन होल्स में आपने स्क्रू ड्राइवर लगा के बाहर की तरफ खींचा था, वैसे ही हाइड्रोलिक्स को वापस फिक्स करना है, क्योंकि जो होल्स है वो हिंजेस के अंदर लगेंगे। तो ये हमारा हाइड्रोलिक्स फिक्स हो गया है। अब इसे हम कवर के अंदर लगाएंगे। तो इसको दोनों तरफ से आप प्रेस करिए। प्रेस करके जो होल्स दे रखे हैं उसमें इसे फिक्स कर दीजिए। अकेले ये लगाना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, तो आप इसमें किसी की हेल्प ले सकते हैं। तो इन्हें प्रेस करके होल्स के अंदर हमें फिक्स करना है। ये हमारा हाइड्रोलिक्स फिक्स हो गया है। अब हम इसे सीट के अंदर लगाएंगे। ये देखिए हमारे होल्स भी प्रॉपर उसकी प्लेस पे हैं। अब इसे हम हिंजेस के अंदर लगाएंगे। दोस्तों हिंजेस को किस तरह से सेट किया जाता है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अभी मैंने ऑलरेडी इसको पूरा सेट कर रखा है। तो इसमें हम कवर लगाएंगे। तो कवर को आपको थोड़ा इस तरीके से पकड़ना है ऊपर की साइड, और इसको हिंजेस के ऊपर रख के प्रेस करना है। जो होल्स मैंने बताए थे आपको हाइड्रोलिक्स के अंदर, उसे हिंजेस में लगाकर प्रेस कर दीजिए, तो आपका कवर फिक्स हो जाएगा। कवर हमारा फिक्स हो गया है। अब मैं आपको इसका सॉफ्ट क्लोज मैकेनिज्म बताता हूँ कितना स्मूथली वर्किंग कर रहा है। यह हम कवर क्लोज करेंगे, देखिए कितना स्मूथली नीचे आएगा।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें और comment में बताएं कि अगला वीडियो किस पर बनाऊं। और आपको अगर spare parts की कोई भी नीड होती है या ज़रूरत है तो हमारे पास सभी तरह के spare parts available हैं, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अबाउट में मैंने पूरा डिटेल दे रखा है कांटेक्ट, तो आप वहां से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। And thank you guys for watching.